आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question is asking for true और false. We have given two fractions three by four and five by six. कहा जा रहा है कि five by six is greater than three by four. हमें बताना है ये ट्रू है कि फॉल्स है। तो देखिए एक फ्रैक्शन है थ्री बाई फोर और दूसरा फ्रैक्शन है फाइव बाई सिक्स। इस क्वेश्चन को करने के टू मेथड्स हैं। फर्स्ट मेथड में तो हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम लेके डिनोमिनेटर को इक्वल कर लेंगे। लाइक सिक्स और फोर का एलसीएम हो जाएगा ट्वेल्व, ठीक है। तो लिख लेते हैं यहाँ पे LCM of six and four is equals to twelve. Twelve कैसे आया? प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। तो थ्री बाई फोर अगर लिखा है तो हम ट्वेल्व बनाने के लिए इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नाइन अपॉन ट्वेल्व हो जाएगा। और जो दूसरा फ्रैक्शन है फाइव बाई सिक्स, इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर को टू से। फ्रैक्शन बन गया फाइव टू ज़ा टेन अपॉन सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। अगर अब हम देखें तो हमारे पास इसी क्वेश्चन को कि नाइन बाई ट्वेल्व हो गया और इसके अकॉर्डिंग ये वाला five by six ten by twelve, तो ये करेक्ट हुआ स्टेटमेंट ट्रू, because जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर होता है वही आंसर करेक्ट होता है। दूसरा मेथड है इसका करने का, सिंपलेस्ट मेथड है सेकंड वाला मेथड। उसमें हमें क्या करना होता है, सिंपली क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना होता है। जब ये तब करना होता है जब डिनोमिनेटर इक्वल नहीं होते। Now check six into three L H S part में हो जाएगा, आर एच एस पार्ट में फाइव इंटू फोर हो जाएगा। देखिए एटीन और यहाँ ट्वेंटी, तो ऑब्वियस है यहाँ भी twenty is greater than eighteen है तो ये ट्रू है। तो हम दोनों में से किसी भी मेथड को यूज करके इस क्वेश्चन कर सकते हैं। दोनों ही कंडीशन में हम कह सकते हैं हमारा स्टेटमेंट ट्रू है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।